Very sweet नमस्ते एंड वार्म वेलकम दोस्तों। हम इस सीरीज में 60 सेशन तक जाएंगे, जिसका यह तीसरा सेशन है। इससे पहले हम सक्सेसफुली दो सेशन कंप्लीट कर चुके हैं। हम हर वीडियो सेशन में 30 क्वेश्चंस पर डिटेल डिस्कशन करते हैं जो कि ugc net JRF के previous year question paper में पूछे गए हैं। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आप हमारे Telegram channel Anurag Educational Academy से डाउनलोड कर सकते हैं। So let's get started with the first one. A form of intertemporal price discrimination in which peak users pay more than off peak users because marginal cost is higher during the peak periods. यानी समझिए क्वेश्चन को पहले, यानी ये समझ लीजिए कोई पिरामिड है, यहाँ पर जो गुड्स होंगी उनकी डिमांड क्या होगी, हाई होगी। और आप जानते हैं कि अगर डिमांड ज़्यादा है तो प्राइस भी ज़्यादा होगी। क्यों ज़्यादा होगी? क्योंकि मार्जिनल कॉस्ट ज़्यादा हो जाती है, उसमें मार्जिनल कॉस्ट बढ़ जाती है, क्योंकि जिस मात्रा में डिमांड है उस मात्रा में हम अगर सप्लाई नहीं कर पाए तो क्या होगा, प्राइस जो है बढ़ जाएगी। जब प्राइस बढ़ गई तो जो उस कंडीशन में क्या होगी, जो, जो प्रोड्यूसर्स होते हैं वो हाई प्राइस वसूलना शुरू कर देते हैं। रेदर देन जब डिमांड कंट्रोल में थी, यानी जब सप्लाई और डिमांड बराबर थी, इक्विलिब्रियम की कंडीशन थी, तब जो ऑफ पीक यूजर्स थे, ऑफ पीक यूजर्स यानी पीक से पहले के समय उन्हें कम पेमेंट करना पड़ता था। ठीक है, तो इस पूरी स्ट्रेटजी को हम क्या कहते हैं, Peak-Load Pricing, peak load effect, peak load consumption या नन ऑफ द एबव। तो इसका सही आंसर हो जाएगा Peak-Load Pricing. ठीक है, इस पूरे इफेक्ट को क्या कहते हैं हम, Peak-Load Pricing कहते हैं। एक्चुअली Peak-Load Pricing एक ऐसी स्ट्रेटजी होती है जब डिमांड हाई होती है तो ज़्यादा जो जो प्रोड्यूसर्स होते हैं वो ज़्यादा प्राइस को चार्ज करते हैं। ठीक है, तभी Price Discrimination होगा ना, इंटरटेम्पोरल Price Discrimination, वो ज़्यादा प्राइस वसूलते हैं। ठीक है, इस कंडीशन को क्या कहते हैं हम, इस कंडीशन को कहते हैं Peak-Load Pricing. अगर मैं डायग्राम से आपको बताऊं तो देखो, ये हो गया डिमांड कर्व, ये हो गया आपका सप्लाई कर्व। सप्लाई अगर डिमांड बढ़ गई तो सप्लाई यहाँ पर बढ़ा दिया हमने तो प्राइस ये तय हो जाएगी पी वन पी टू। लेकिन अगर चूंकि एक्स एक्सिस की तरफ हम क्या लेते हैं, क्वांटिटी ऑफ गुड, अगर क्वांटिटी ऑफ गुड की यानी डिमांड बढ़ जाती है गुड्स की, यानी ये डिमांड यहाँ आ गई तो देखो यहाँ पर प्राइस क्या होगी, वो हाई हो जाएगी, प्राइस हाई हो जाएगी। ठीक है, प्राइस ज़्यादा हो जाएगी, सप्लाई उस मात्रा में नहीं हो पाएगी, तो इसे क्या कहेंगे हम, Peak-Load Pricing कहेंगे। पीक लोड यानी जब डिमांड पीक पे हो तो ऐसी स्ट्रेटेजी अपनाओ कि हाई प्राइस को चार्ज करेंगे हम। ठीक है, ऑफ पीक यूजर जबकि उनको ऐसा नहीं करना पड़ता। ऑफ पीक यूजर यानी जब पीक का समय ना हो तो पेमेंट जो करेंगे उन्हें हम ऑफ पीक यूजर कहेंगे। Next question, question number second, a form of implicit collusion where one firm in the market sets the price and other firms follow suit. Implicit collusion यानी कोई विदाउट एनी फॉर्मल अरेंजमेंट, यानी बिना किसी फॉर्मली फॉर्मल अरेंजमेंट के वो क्या करेंगे, कोल्यूजन बना लेंगे। वैसे तो ये बहुत देशों में इलीगल भी हो रहता है।
और उस कंडीशन में क्या होगा, एक जो बड़ी फर्म होगी उसमें की, बड़ी फर्म इन द सेंस यानी उसने मार्केट को ज़्यादा कैप्चर कर रखा है, यानी जो मार्केट के ज़्यादातर कंज्यूमर उस फर्म से प्रोड्यूस, उस फर्म से प्रोडक्ट लेते हैं, यानी उस, उस फर्म पर्टिकुलर उस फर्म के प्रोडक्ट का डिमांड करते हैं, ठीक है। तो उसे क्या कहेंगे, वो बड़ी फर्म होगी, और वो जो फर्म होगी वो तय करेगी प्राइस, ठीक है। जब वो प्राइस तय करेगी यानी वो मार्केट में क्या करेगी, प्राइस सेट करेगी, और अदर फर्म क्या करेंगे, उसको फॉलो करेंगे। तो ये जो जिसने मार्केट, जिसने मार्केट में प्राइस तय किया उसको हम मानते हैं लीडर, और इसी को कहते हैं प्राइस लीडरशिप। क्या कहते हैं इसको, प्राइस लीडरशिप। तो इसका ऑप्शन क्या सही हो जाएगा, प्राइस लीडरशिप। यानी भाई वो लीडर है और उसने प्राइस तय किया, और बाकी सभी छोटी जो कंपनीज होंगी, जो आसपास की छोटी कंपनीज हों, उनको वो मानना पड़ेगा, ठीक है। तो इसे क्या कहेंगे, price leadership. Next question, question number second, third, segmented labour market imply. Segmented labour market का यहाँ पर पहले आपको समझ लो आप इस बात को कि सेगमेंटेड लेबर मार्केट से पहले जो नियो क्लासिकल इकोनॉमिस्ट थे, नियो क्लासिकल इकोनॉमिस्ट कहते थे कि जो लेबर मार्केट है वो यूनिफाइड है, ठीक है, यानी लेबर मार्केट एक परफेक्ट मार्केट है। बाद में जब theory of labour market segmentation आई, उन्होंने कहा नहीं, labour market is not a perfect market, वहाँ लेबर डिस्क्रिमिनेशन पाया जाता है। देखो मैं ऑप्शन साथ साथ में लेकर चल रहा हूँ। वहाँ क्या पाया जाता है, लेबर डिस्क्रिमिनेशन पाया जाता है या लेबर डिफरेंशिएशन पाया जाता है। किन किन चीज़ों में, स्किल्स में, भाई एक लेबर की स्किल अलग होगी, दूसरी लेबर की स्किल अलग होगी। एक्सपीरियंसेस में एक लेबर का एक्सपीरियंस अलग होगा, वो आठ सालों से काम कर रहा, एक का एक का दो सालों से काम कर रहा तो उसका एक्सपीरियंस अलग होगा। उनकी फॉर्मल एजुकेशन कहाँ कहाँ से हुई ये डिपेंड करेगा। तो जो सेगमेंटेड लेबर मार्केट है यानी the theory of labour market segmentation है, वो नियो क्लासिकल economics से बिल्कुल अलग बात करती है। कहती है कि नहीं, लेबर मार्केट में डिस्क्रिमिनेशन होता है, लेबर मार्केट में लेबर डिफरेंशिएशन होता है, इसलिए जो वेजेस होनी चाहिए, इसलिए जो वेजेस होनी चाहिए should be different for different labour, यानी जो लेबर जो वेज होगी वो एक लेबर के लिए अलग और दूसरे लेबर के लिए अलग होगी, ठीक है। ये इम्परफेक्ट मार्केट की बात करते हैं। दूसरा ऑप्शन है labour paid wage is less than MRP. बिल्कुल इम्परफेक्ट मार्केट में marginal rate of productivity of labour is less than wage, यानी जितना, देखो इसको इसको पहले समझना ज़्यादा जरूरी है। MP theory, marginal productivity theory, इसको किसने दिया था? Marginal productivity theory JB Clark ने दिया था। जेबी क्लार्क आए और इन्होंने कहा देखो भाई जो वेजेस हैं वो marginal productivity, marginal rate of productivity of labour के हिसाब से तय होगी और उनका जो वेज होगा वो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ऑफ लेबर यानी marginal rate of productivity of labour के बराबर होगा, ठीक है, यानी एमपी के बराबर होगा या value of marginal productivity of labour के बराबर होगा। और ये कब होगा? ये चूंकि जेबी क्लार्क जो है वो परफेक्ट कंपटीशन को लेकर चले, इन्होंने कहा ये परफेक्ट कंपटीशन में लागू होगा, जबकि जो डब्ल्यू होगा वो एम आर पी एल के यानी marginal rate of productivity of labour के बराबर होगा। बाद में दो लोग और आते हैं, कौन आते हैं? जे रॉबिन्सन आते हैं और ई चैम्बरलिन आते हैं, ई एच चैम्बरलिन, इन्होंने कहा देखिए क्लार्क महोदय ऐसा कुछ है नहीं, आप जब आप बात करते हो कि ये केवल परफेक्ट परफेक्ट कंपटीशन में लागू होता है, लेकिन नहीं, आपकी जो marginal productivity theory of wage है ये इम्परफेक्ट मार्केट में भी लागू होती है। लेकिन क्लार्क महोदय ऐसा है कि वहाँ जो marginal rate of productivity of labour है वो ग्रेटर देन होता है वेज, यानी जितना लेबर प्रोड्यूस करते हैं उतना वेज उनको नहीं मिलती है। और यहाँ होता है लेबर का एक्सप्लॉयटेशन, ठीक है, याद रखना जे रॉबिन्सन और ई एच चैम्बरलिन ने ये दिया था, ठीक है। कह रहे थे कि वहां पर क्या होता है, लेबर का एक्सप्लॉयटेशन होता है। तो MP theory wage fails to determine the market outcome, बिल्कुल सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। D equality of wages of different types of labour, यानी डिफरेंट टाइप्स ऑफ लेबर के लिए वेजेस इक्वल होना चाहिए। ये तो नियो क्लासिकल कहते थे, कहते थे कि नियो क्लासिकल Economics क्या कहते थे कि जो लेबर मार्केट है वो यूनिफाइड है, यानी होमोजीनियस लेबर, सब जगह एक जैसे एक जैसे लोग हैं। लेकिन बाद में जो ये सेगमेंटेशन थ्योरी आई वो उसने क्या कहा, नहीं नहीं सब जगह अलग अलग लोग हैं, तो यानी डी ऑप्शन गलत हो जाएगा। क्वेश्चन क्या है, which of the above is incorrect, तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी जो इक्वलिटी ऑफ वेजेस है ये वाला कॉन्सेप्ट गलत है सेगमेंटेशन लेबर मार्केट के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number four, in India those farmers are called marginal farmers who hold land up to one hectare, two hectare, three hectare या फोर हेक्टेयर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वन हेक्टेयर। Marginal Farmers यानी सीमांत किसान, सीमांत किसान, ठीक है, उनके लिए एक हेक्टेयर की जमीन अगर है या उससे कम है तो उन्हें क्या कहा जाएगा, उन्हें Marginal Farmers यानी सीमांत किसान कहा जाएगा उन्हें। देखो एक हेक्टेयर में कुछ आपको यूनिट बताता हूँ, एक हेक्टेयर बराबर क्या होता है, one H is equal to होता है टू पॉइंट फाइव एकड़, ठीक है, एकड़, या इसको हम और अगर बराबर करें तो थ्री पॉइंट नाइन एट, यूपी में बात कर रहा हूँ, उत्तर प्रदेश में three point eight nine eight bigha, B I G H A bigha. Actually यहाँ रीजनल लैंग्वेज में इसको क्या पढ़ते हैं जानते हैं आप, बिग हा पढ़ते हैं, बिग को अलग पढ़ते हैं और हा को अलग पढ़ते हैं। यानी अगर कहना हुआ कि एक हेक्टेयर बराबर थ्री पॉइंट नाइन एट, या इसको आप कह लीजिए फोर, राउंड फिगर में फोर कह लीजिए, फोर बिगहा, क्या कहेंगे इसको, बिगहा या बीघा, ठीक है, बिगहा कहते हैं इसको। एक बीघा बराबर कितना होता है, एक बीघा, या हम, हम भी इसको बीघा ही कहते हैं, एक बीघा इज इक्वल टू कितना होता है, ट्वेंटी बीसा होता है। क्या होता है, twenty B I double S A. और बीसा को जो रीजनल लैंग्वेज में क्या कहते हैं, इसको कहते हैं यहाँ बिस्वा, बी I S W A. वो जिस तरह प्रोनाउंस करते हैं यहाँ पे उससे क्या कहते हैं हम, उसे बिस्वा कहते हैं। और लेकिन स्पेलिंग क्या होती है, बिस्सा। तो एक बीघा बराबर ट्वेंटी बिस्वा, ये रीजनल लैंग्वेज होगी। और एक बीघा इज इक्वल, एक बीघा, एक बीघा इज इक्वल टू ट्वेंटी बीसा, ठीक है, ये यूनिट बता रहा हूं मैं आपको। अगर एक एकड़ की बात करें तो एक एकड़ इज इक्वल टू लगभग छः बीघा होता है, ठीक है, ये लगभग छः बीघा होता है, ठीक। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, one hectare. Next question, question number five, which of the following is not related to empowerment of women.
Options are gender development index, gender empowerment measure, gender budgeting या Gender Discrimination. तो जो Gender Development Index है ना, इसको यूएनडीपी जारी करता है, जैसे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जारी करता है वैसे Gender Development Index जारी करता है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा जारी किया जाता है। यहाँ क्या होगा आप समझो, यहाँ पर कौन सा नहीं संबंधित है एम्पावरमेंट ऑफ वीमेन से, तो जेंडर बजटिंग संबंधित है, जेंडर एम्पावरमेंट मेजर संबंधित है, क्योंकि जेंडर एम्पावरमेंट मेजर के अंतर्गत ही जो यूएनडीपी है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, वो Gender Development Index जारी करता है। तो यहाँ जो है Gender Discrimination है वो एम्पावरमेंट वुमेन के लिए नहीं सही होगा, तो यहाँ डी ऑप्शन सही हो जाएगा। Question number 6, the agricultural census is done at which one of the following intervals. जो Agricultural Census है वो कितने अंतराल के दौरान किया जाता है, यानी कब कब किया जाता है? Once in a 5 years, every year, once in 10 year या ट्वाइस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, यानी हर 5 साल में Agricultural Census किया जाता है। और सबसे पहले इसको नाइनटीन सेवेंटी सेवेंटी वन में किया गया था, सबसे पहले नाइनटीन सेवेंटी सेवेंटी वन में किया गया था और हर 5 साल पे किया जाता है। तो इस बार जो होगा 2025 में, ट्वेंटी, 2021 में पता नहीं हो ना हो क्योंकि कंडीशन इतनी सही नहीं है, तो 2025 या जब हो तो कौन सा नंबर का होगा? 2000 मैं आपको थोड़ा बताता हूँ हिंट। 2015 में जो हुआ था वो टेंथ नंबर का था, टेंथ नंबर का था Agricultural Census, यानी टेंथ Agricultural Census. तो अब जो होगा वो कौन सा होगा? अरे इलेवेंथ होगा। आप क्वेश्चन पूछने का फायदा ही क्या, मैंने आंसर बता दिया इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 7, Tobin tax is a tax on. Tobin tax, James Tobin थे, ये एक्चुअली नोबेल लॉरेट हैं, इनको नोबेल पुरस्कार मिला था, तो टोबिन टैक्स है उन्हीं के नाम पे। ये टोबिन वही है जिन्होंने इन्वेंटरी अप्रोच दिया था। Tobin tax is a tax on transaction in the share market, transaction in the money market, transaction in the commodity market या transaction in the foreign exchange market. तो इसका सही आंसर हो जाएगा transaction in the foreign exchange market, यानी फॉरेन एक्सचेंज में जब हम अपनी करेंसी या किसी और करेंसी को एक्सचेंज करने जाएंगे तो क्या होगा, हमें टोबिन टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है। और टोबिन टैक्स का मेन उद्देश्य क्या था, जो फॉरेन एक्सचेंज मार्केट है उसमें स्टेबिलिटी लाना, ठीक है, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में स्टेबिलिटी लाना इसका मेन एम था। Question number 8, the discriminating monopolist will charge a higher price in the market in which the price elasticity of demand. जो डिस्क्रिमिनेटिंग मोनोपोलिस्ट है वो हाई प्राइस मार्केट में कब ले पाएगा, जब प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कैसी होगी, कम होगी, एक से एक से ज़्यादा होगी या एक के बराबर होगी या सप्लाई इज ग्रेटर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर जो हो जाएगा elasticity of demand is small, elasticity of demand is smaller, smaller यानी ई इज लेस देन 1। यानी कहने का मतलब है कि प्राइस में चेंजेस करने से उस गुड्स की, जिस गुड्स के प्राइस में चेंजेस किया गया है उस पर्टिकुलर गुड्स के डिमांड में ज़्यादा फ्लक्चुएशन ना आए, तो उस समय जो डिस्क्रिमिनेटिंग मोनोपोलिस्ट है वो क्या करेगा, प्राइस बढ़ा देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 9, A model of oligopoly in which one firm sets output before the other firms do, यानी ओलिगोपॉली का एक ऐसा मॉडल, ओलिगोपॉली का एक ऐसा मॉडल जिसमें एक फर्म क्या करती है, अपने आउटपुट को डिटरमाइन करती है बिना किसी दूसरे फर्म के ये करे हुए। तो इसका सही आंसर आपको पता होगा, मैं ऑप्शंस पढ़ देता हूँ, strategic model, Stackelberg model, suspense model या डियोपॉली। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, Stackelberg model. Actually Heinrich von Stackelberg थे, हेनरिच वोन स्टेकलबर्ग ने अपना मॉडल दिया था डियोपॉली का मॉडल, और एक्चुअली है नॉन कोलिसिव ओलिगोपॉली का ही, और ये कॉर्नट का मॉडल को का एक्सटेंशन है, ठीक है। जो स्टेकलबर्ग का मॉडल है वो कॉर्नेट का मॉडल का एक्सटेंशन रूप है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, इसमें अगर मैं ग्राफ इसको बनाकर समझाऊँ तो एक प्रोड्यूसर अपना आउटपुट डिटरमाइन करता है, दूसरा बाद में उसके हिसाब से करता है, तीसरा उसके हिसाब से करता है, ठीक है। तो उसे क्या कहेंगे, स्टेकलबर्ग मॉडल कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 10, an expenditure that has already has been made and can not be recovered. एक ऐसा खर्चा किया हुआ, ऐसा ऐसा कॉस्ट जिसको हम दोबारा रिकवर नहीं कर सकते, उसको कौन सा कॉस्ट कहेंगे हम, फिक्स्ड कॉस्ट कहेंगे या Sunk Cost कहेंगे, वेरिएबल कॉस्ट कहेंगे कि रियल कॉस्ट कहेंगे, कहेंगे तो उसको कहेंगे हम Sunk Cost. बात समझिए, Sunk Cost एक ऐसी कॉस्ट होती है, इसको मैं सिंपल कहता हूं गया अब नहीं आएगा। क्या ये कॉस्ट क्या होगा, गया अब नहीं आएगा, ठीक। जैसे अगर किसी कंपनी ने कुछ लोगों को ट्रेनिंग करने के लिए जो पैसा खर्च किया, यानी अपने लेबर्स को ट्रेन करने के लिए पैसा खर्च किया, तो जो ट्रेनिंग पर उनके पैसा गया वो प्रोडक्टिव नहीं था ना, उसका प्रोडक्शन नहीं हुआ, लेकिन कॉस्ट तो लगी ना, तो वो कॉस्ट दोबारा रिकवर नहीं की जा सकती। अगर वो, अब ये बात अलग की है वो लेबर ट्रेंड हुए कि नहीं हुए ये मैटर नहीं करता, वो पता नहीं क्या होगा, वो लेबर ट्रेंड होंगे तो भी वो पैसा लगेगा और लेबर ट्रेंड नहीं होंगे तो भी वो पैसा लगेगा, ठीक है, वो पैसा वापस नहीं हो सकता। अगर किसी कंपनी ने मार्केट की स्टडी करने के लिए एक टीम को हायर किया और कहा आप मार्केट में स्टडी करिए कि क्या डिमांड है, किस गुड्स की ज़्यादा डिमांड है, ठीक है, लोगों की पसंद क्या है, ठीक है, उसमें चेंजेस कैसे आ रहे हैं, तो उस पर जो आप खर्चा करेंगे वो आपका Sunk Cost कहलाएगा। R and D, research and development पे जो आप खर्चा करेंगे वो आपका Sunk Cost होगा। यानी जो थॉमस एल्वा एडिसन थे उन्होंने बारह सौवीं बार अपना बल्ब बना लिया था, लेकिन जो 1199 बार रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसा खर्च हुआ वो क्या हुआ, वो Sunk Cost था ना। अगर आप ये बारह सौवीं बार जब इनका बन गया और ये चाहें कि जो 1199 बार जो हुआ है उसका कॉस्ट हम वापस कर लें, यानी कॉस्ट रिकवर कर लें, तो कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। लेकिन इसका फायदा क्या होता है, ये खर्च बहुत सारी कंपनी नहीं भी करती हैं, अगर ये कंपनी कर रही है तो उनको बाद में बेनिफिट होता भी है। अगर रिसर्च एंड डेवलपमेंट में कोई ऐसी टेक्नोलॉजी आ गई जिससे कंपनी का प्रॉफिट और प्रोडक्शन बहुत तेजी से बढ़ जाएगा, तो वही Sunk Cost बाद में बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव कहलाएगा। लेकिन Sunk Cost एक ऐसा कॉस्ट होता है जो कि एक बार गया तो दोबारा नहीं आएगा। फिक्स्ड कॉस्ट क्या होता है? फिक्स्ड कॉस्ट एक ऐसा कॉस्ट होता है जिसको आपको रेगुलरली पेमेंट करना ही करना है। जैसे आपने कहीं किसी लैंड पर अपना कंपनी स्थापित कर रखी है, तो जो लैंड के लिए रेंट देंगे आप उसे देना ही देना होगा आपको, हर महीने हर साल जितना देते होंगे आपको देना ही देना होगा, तो वो फिक्स्ड कॉस्ट कहलाएगा। वेरिएबल कॉस्ट ऐसे अलग अलग कॉस्ट होती हैं, रियल कॉस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 11, Dividing consumer into two or more groups with different demands for a product in order to charge different prices to each group. Options are first degree price discrimination, second degree price discrimination, third degree price discrimination या नन ऑफ द अबव। तो देखो पहले तो Price Discrimination समझ लें हम। Price Discrimination मतलब क्या होता है? डिफरेंट प्राइस, डिफरेंट, एक तो इससे लिख नहीं जाता है, different price for the same good, एक ही गुड्स या सर्विसेज के लिए अलग-अलग कंज्यूमर से अलग-अलग price, different price for the same goods और सर्विसेज टू डिफरेंट कंज्यूमर्स। यानी एक कंज्यूमर गया उससे अलग प्राइस उसी गुड्स या उसी सर्विसेज के लिए लिया, एक कंज्यूमर गया उससे अलग प्राइस लिया, तो इसको क्या कहते हैं हम? Price Discrimination कहते हैं, या इसको कीमत विभेदन कहते हैं। ठीक है, कीमत विभेदन या Price Discrimination तीन प्रकार के होते हैं। फर्स्ट डिग्री, इसकी तीन डिग्री होती है ना, फर्स्ट डिग्री, सेकंड डिग्री और थर्ड डिग्री। फर्स्ट डिग्री देखो क्या होता है। फर्स्ट डिग्री Price Discrimination को कहते हैं परफेक्ट Price Discrimination. क्या कहते हैं इसको हम? परफेक्ट, एक तो इससे कुछ लिख ही नहीं जा रहा आज, परफेक्ट Price Discrimination. ठीक है, इसको कहते हैं परफेक्ट Price Discrimination. इसमें क्या होता है, जो प्रोड्यूसर होता है वो अपने गुड्स का, अपने गुड्स के हर यूनिट, यानी ईच यूनिट की बात करते हैं इसमें, यानी हर यूनिट के लिए अलग-अलग प्राइस तय करता है। ठीक है, अलग-अलग कंज्यूमर से अलग एक ही उसी यूनिट के लिए अलग-अलग प्राइस लेता है। जैसे आप मार्केट गए और आपको कोई बल्ब खरीदना है, किसी भी कंपनी, चलो सिस्का ले लो, बहुत फेमस है ब्रांड, सिस-, सिस्का का आपको बल्ब खरीदना, तो आप गए इसी प्रोड्यूसर के पास, तो इसने वही बल्ब आपको दिया दो सौ रुपये का, दूसरा गया उसको दिया दो सौ बीस रुपये का, तीसरा गया उसे दिया दो सौ दस रुपये का, चौथा गया उसे हो सकता है एक सौ अस्सी का ही दिया हो या दो सौ पचास का दिया हो। यानी एक ही गुड्स है और उसकी अलग-अलग यूनिट के लिए अलग-अलग कंज्यूमर से अलग-अलग प्राइस। बात समझ में आ रही है आपको? उसे कहते हैं फर्स्ट डिग्री Price Discrimination. या एक चीज और बता सकता हूं, इस कंडीशन में क्या होता है, जो प्रोड्यूसर होता है वो इतना चालाक होता है और उतना टेक्निक उसे पता होती है कि जो कंज्यूमर आया उसने घर से मन बनाया कि दो सौ बीस रुपए का बल्ब अगर देंगे दो सौ बीस रुपए का तो मैं लूंगा। और यहाँ इस कंडीशन में फर्स्ट डिग्री Price Discrimination में जो प्रोड्यूसर होगा वो मुंह देखते ही जान जाएगा कि तुम बेटा दो सौ बीस से ज़्यादा नहीं दे पाओगे, और दो सौ बीस इसको बताया, और जब दो सौ बीस बताया या दो सौ पचास बताया तो दो सौ बीस तक आकर मामला फिक्स हुआ और यहाँ पर इन्होंने दो सौ बीस रुपये इसको दे दिए। यानी घर से मन बनाकर चले थे कि दो सौ बीस रुपये का हम चीज़ खरीदेंगे और इन्होंने इनको मिला कितने का, दो सौ बीस रुपये का ही मिला। यानी यहाँ एक आता है कंज्यूमर सरप्लस, अगर आप इससे परिचित होंगे तो कंज्यूमर सरप्लस जीरो हो जाता है। यानी परफेक्ट Price Discrimination या फर्स्ट डिग्री Price Discrimination में जो कंज्यूमर सरप्लस है वो जीरो हो जाता है। ये सारा कंज्यूमर सरप्लस कहाँ चला जाता है, ये प्रोड्यूसर के पास चला जाता है। किसके पास चला जाता है, ये प्रोड्यूसर के पास चला जाता है।
बात समझिए यहाँ पे कंज्यूमर सरप्लस क्या, आप घर से निकले कि हम दो सौ बीस रुपये का लेंगे, ठीक, आप दो सौ बीस रुपये का लेना चाहे बल्ब, और यहाँ दुकान पे आए तो आपको हो सकता है दो सौ दस रुपये का ही मिल गया हो। तो आपका जो कंज्यूमर सरप्लस होगा, जितना आप चाह रहे थे, जितना आप सोच कर आए थे दो सौ बीस, और जितना आपको पड़ा दो सौ दस, यानी आपका दस रुपये बच गए, तो इसे कहेंगे कंज्यूमर सरप्लस, ठीक है। वो consumer surplus first degree price discrimination में बचता नहीं है, वो चला जाता है प्रोड्यूसर्स के पास, ठीक है, क्योंकि उनके पास नेगोशिएशन की टेक्निक बहुत अच्छी होती है। अमूमन ये Price Discrimination जो है मार्केट में रेयरली देखने को मिलता है या नहीं मिलता है। सेकेंड डिग्री Price Discrimination की अगर हम बात करें तो सेकेंड डिग्री Price Discrimination ये जो है क्वांटिटी के हिसाब से होता है, ठीक है, यानी क्वांटिटी ऑफ गुड्स के हिसाब से। मान लो आप मार्केट गए और आपको एक टूथपेस्ट खरीदना है, ठीक है, आपको एक टूथपेस्ट खरीदना है, यहाँ में अगर बन गया टूथपेस्ट तो ठीक, चलो ये टूथपेस्ट ही तो लग रहा है, नहीं लग रहा है लेकिन टूथपेस्ट समझो इसको। अगर आप टूथपेस्ट मार्केट में खरीदने गए, आपको एक टूथपेस्ट चाहिए, हो सकता है पचपन रुपये का मिले, अरे कोई भी कोलगेट, सिबाका, बाबा रामदेव वाला कोई भी खरीदने का आपको हो सकता है पचपन रुपये का, पैंसठ रुपये का, जो भी चार्ज हो, मान लो चलो सौ रुपये का मान कर चलते हैं, सौ रुपये का चार्ज हुआ। अब आप एक लेने गए तो सौ रुपये का चार्ज हुआ उसी मार्केट में। वहीं आप एक दिन फिर सोचते हैं कि नहीं लाओ, एक के बजाय हम पूरा गत्ता खरीद लेते हैं, या पूरा हम दुकान जितना इसके पास है बाबा रामदेव वाला, या जितना कोलगेट है, जितना सिबाका है, ये सारा हम खरीद लेते हैं, हम पूरे साल यही इसी को करेंगे। उस कंडीशन में क्या हुई, आपको हो सकता है वो कम का पड़े। क्यों? मान लिया आप एक पेटी में सौ पीस रहते हैं और आपको वो पड़ गया पाँच हज़ार रुपये का, तो पर जो पर पेस्ट यानी पर पर यूनिट चार्ज आपका कम पड़ गया, ठीक है, पर यूनिट चार्ज आपका कम पड़ने लगेगा। यानी पर्टिकुलर आप एक यूनिट गए जब रिटेल के पास, रिटेलर वे में लेने, ठीक है, यानी पर्टिकुलर एक, एक यूनिट लेने गए तो उसका ज़्यादा प्राइस मिला आपको। और जब आपने पूरा बल्क परचेज कर लिया, ठीक है, आपने पूरे गत्ते खरीद लिए, तो आपको प्राइस कम पड़ गई, ठीक है, उससे कहते हैं सेकेंड डिग्री Price Discrimination. बात समझ में आई आपको? यानी आप अगर एक खरीदने जाओगे तो उसका प्राइस दूसरा, और अगर आपने बल्क क्वांटिटी में खरीद लिया, आपने बल्क परचेज कर लिया, आपने बहुत ज़्यादा मात्रा में खरीद लिया, तो पर यूनिट कॉस्ट आपकी कम हो जाएगी और उसे कहेंगे second degree Price Discrimination. Third degree Price Discrimination देखते हैं। थर्ड डिग्री में क्या होता है, ये जो लिखा है ना, ये थर्ड डिग्री Price Discrimination है। इसमें क्या करते हैं, हम कंज्यूमर को ग्रुप्स में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है, और कंज्यूमर को ग्रुप्स में हम डिवाइड नहीं, प्रोड्यूसर डिवाइड कर देता है। जो कॉस्ट, जो सेलर होता है वो कंज्यूमर को दो भागों में, दो ग्रुप्स में या, या पर्टिकुलर ग्रुप्स में डिवाइड कर देता है और उस हिसाब से उससे चार्ज करता है। मैं अगर आप एग्जाम्पल लूँ, देखो जो डॉक्टर होता है, डॉक्टर वो क्या करता है, जो अपनी फीस होती है, अगर वहाँ पर एक कोई गरीब आदमी गया दिखाने और कोई रिच आदमी गया है, कोई अमीर आदमी गया दिखाने, तो डॉक्टर मुंह देखेगा गरीब का, और अब गरीब का मुंह देख के डॉक्टर जानेगा कैसे, अरे भाई वो सुदामा वाला गाना सुना, फटी दुपट्टी लुपटी, अरे न सर पे है पगड़ी न कंधे पे जामा, गरीब दिख ही गया, गरीब तो वैसे ही पता चल जाएगा, इंडिया में गरीब का डिफिनीशन वैसे भी क्लियर है भी नहीं, ठीक है। देखो तो गरीब को कैसे पता लगेगा, सुदामा वाला गाना सुनिए, आपको गरीब की डेफिनेशन पता चल जाएगी, ना सर पे है टोपी ना पंग ना कंधे पे जामा, ठीक है।
तो डॉक्टर ने देखा गरीब है तो उससे कम प्राइस लिया, और जो अमीर देखा, अमीर से क्या किया, तुम्हारे तो बेटा एक बाल उखाड़ने का भी मैं 5 लाख रुपए लूंगा, तो अमीर से ज़्यादा प्राइस लिया, यानी जो जितना कैपेबल था देने में उससे उतना चार्ज किया गया। तो इसने क्या किया, डॉक्टर ने क्या किया, अपनी सेम सर्विसेज के लिए उसने जो है वो पर्टिकुलर ग्रुप्स में बांट दिए कंज्यूमर को, ठीक है। गरीब है तो उनसे उसी प्रॉब्लम के लिए कम रुपए और अमीर है तो उनसे उसी प्रॉब्लम के लिए ज़्यादा रुपए। दूसरा एग्जाम्पल अगर मैं लूँ तो इलेक्ट्रिसिटी कंपनीज जो हैं वो क्या करती हैं, इंडिविजुअल को अगर बिजली लेना है उन्हीं कंपनी से तो हो सकता है वो सस्ते में दे, सस्ते में देती ही देती हैं, 3 रुपये पर यूनिट या 2 रुपये पर यूनिट। और वही अगर कॉरपोरेशन या कंपनीज जो खुलती हैं उनको अगर वो बिजली प्रोवाइड करती हैं इंडस्ट्रीज़ को, तो वही वो 6 रुपये पर यूनिट, 8 रुपये पर यूनिट जिस हिसाब से देती हूँ। तो यहाँ क्या किया इलेक्ट्रिसिटी कंपनी ने, क्या किया, Price Discrimination किया पर्टिकुलर कंज्यूमर ग्रुप्स के साथ, ठीक है। तो यहाँ जो आंसर सही हो जाएगा वो थर्ड डिग्री Price Discrimination सही हो जाएगा, यानी यहाँ मैंने Price Discrimination की पूरी बात आपसे कर ली है, तो यहाँ आंसर सही हो जाएगा C. Next question, question number 12, full demographic dividend will be released when government promotes. Demographic dividend का कॉन्सेप्ट आता है। Demographic Dividend क्या है, देखो Demographic Dividend, देखो डेमोग्राफी क्या, हमारे पास डेमोग्राफी है और वो Demographic Dividend में कब कन्वर्ट होगी, जैसे ह्यूमन कैपिटल है ना, जब ह्यूमन होता है वो कैपिटल कब बनेगा, जब वो हेल्दी होगा, ठीक है, जब वो हेल्दी होगा, जब वो एजुकेटेड होगा, ठीक, तब तो वो जाकर बनेगा ना डिविडेंड, तभी तो डिविडेंड बनेगा। इंडिया में क्या है एक्चुअली Demographic Dividend एक एज स्ट्रक्चर होता है, ठीक, एज स्ट्रक्चर हमारे इंडिया में क्या है, sixty two point five, sixty two point five percent जो पॉपुलेशन है वो 15 से 59, ठीक, साल के बीच में है, यानी एज ग्रुप के बीच में है, 15 साल से 59, उनसठ, साठ साल के, उनसठ साल के बीच में जो हमारे यहाँ पॉपुलेशन वो 62.5% की है, यानी हमारे यहाँ डिपेंडेंट पॉपुलेशन जो है वो कम है। और अगर इस डेमोग्राफिक को, इस एज स्ट्रक्चर को हम सही से मैनेज कर पाए, हम अगर इसको सही से, और ये कब तक चलेगी, ये 2036 तक जो है 65% हो जाएगी ना, ये दो हज़ार पचास, 2050 के बाद या 60 के बाद जो है डिक्लाइन होने लगेगी Demographic Dividend. तो 2060 तक हमारे पास क्या है, Demographic Dividend है, कितना, 15 से 59 एज ग्रुप तक है। तो जब डेमोग्राफी को हम डिविडेंड में कन्वर्ट करेंगे, जब वो हेल्दी होंगे, जब वो एजुकेटेड होंगे, जब वो स्किलफुल होंगे, ठीक है, तो सरकार को क्या करना चाहिए, मोर सोशल सिक्योरिटी, यानी अगर Demographic Dividend प्रमोट करना है तो क्या करना चाहिए, more social security, more intensive growth, मोर स्किल डेवलपमेंट या मोर कैपिटल मार्केट। तो यहाँ इसका सही आंसर हो जाएगा मोर स्किल डेवलपमेंट, यानी अगर सरकार स्किल को डेवलपमेंट पर खर्चा कर रही है तो डेमोग्राफी डिविडेंड के रूप में और अच्छे से उभर कर आएगा। जिस तरह अनएम्प्लॉयमेंट इस तरह है उस तरह डेमोग्राफी नहीं चलती है। Demographic Dividend का मिसयूज हो रहा है हमारे यहाँ अभी इस समय, इस समय तो मिसयूज हो रहा है पूरी तरीके से, कुछ यूज ही नहीं हो रहा तो मिसयूज ही क्या, यूज ही नहीं हो रहा है, मिसयूज तो छोड़ ही दो। Question number 13, which one of the following is true for the general fertility rate? General fertility rate क्या होता है? The number of births, number of births in a year per 1000 women age 15 to 49, यानी एक साल में 1000 वुमेन पर कितने जन्म हुए, ठीक है। यानी General Fertility Rate क्या होती है? Total live birth upon women child bearing age. जो ये 15 से, एक तो इससे लिख नहीं जाता सही से, 15 से 49 साल तक होता है जो, उसे कहते हैं चाइल्ड बियरिंग एज। और एक साल के अंतर्गत 1000 वीमेन द्वारा जिंदा बच्चों को दिए गए जन्म की जो संख्या होती है उसे कहते हैं GFR, General Fertility Rate, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन देख लेते पहले। It is an actual measure of fertility, it is a potential measure of fertility, it is an actual measure of female population composition, it is based on hypothetical age specific birth rate profile. Which one of the following is true for the general, कौन सा जो है ये GFR यानी General Fertility Rate के लिए सही होगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा it is a potential measure of fertility, ठीक है। GFR जो है वो पोटेंशियल मेजर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 14, which among the following curve is used to depict the long run behavior of population growth? Normal curve, logistic curve, exponential curve या ऑग्यू, ठीक है। तो इसमें जो सही हो जाएगा वो लॉजिस्टिक कर्व हो जाएगा, ठीक है। पॉपुलेशन बिहेवियर ऑफ पॉपुलेशन को क्या है वो लॉजिस्टिक कर्व दिखाता है। Logistic Curve Theory आई थी, Logistic Curve Theory, ये थ्योरी कब आई थी? ये आई थी 1835 में, इसको दिया था पहले तो क्वेटलेट ने दिया था, ठीक है, Q U T L E T, पहले क्वेटलेट ने दिया था। उसके बाद 1938 में इसी को वापस से वर्हल्स ने दिया था, ठीक है। किसने दिया था? वर्हल्स ने। ये 1935 1938 में Logistic Curve Theory आई। इस कर्व थ्योरी ने क्या कहा? इसने कहा कि पॉपुलेशन जो है, जो पॉपुलेशन है वो जैसे जैसे डेंसिटी बढ़ती जाती है, जैसे जैसे डेंसिटी बढ़ती जाती है वैसे वैसे पॉपुलेशन घटती जाती है, ठीक है। इन्होंने दिया था थ्योरी कि जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी, पर्टिकुलर एरिया है, यहाँ पॉपुलेशन पहले 2000 थी, ठीक है, उसके बाद 4000 हो गई, उसके बाद 8000 हो गई, तो मतलब ये मैं ऐसे नहीं, मैं 9000 भी कह सकते हो इसको, मैं वो, वो नहीं बढ़ा रहा हूँ मा, माल्थुसियन वाला।
जैसे जैसे डेंसिटी बढ़ेगी पॉपुलेशन अपने आप धीरे धीरे कम होने लगी थी। इनकी इस थ्योरी में कहा गया था लॉजिस्टिक कर्व में बिहेवियर ऑफ पॉपुलेशन ग्रोथ, ठीक है, पॉपुलेशन का बिहेवियर उन्होंने कहा था ऐसा होगा कि पहले स्टार्टिंग में बढ़ेगी और जैसे जैसे डेंसिटी उस एरिया में बढ़ती जाएगी वैसे वैसे पॉपुलेशन स्टेबल होती जाएगी। बाद में इसी को एक आए थे Raymond, Raymond M O N D Pearl P A R L, Raymond Pearl and Lowell Reed, Lowell L, देखो मैं स्पेलिंग यहाँ तो इससे लिख ही नहीं जाएगा, L O W E double L R double E D, Reed. इन्होंने क्या किया, रीड ने क्या रीड किया, रीड किया इन्होंने एक तो जो मक्खी थी फ्रूट, फ्रूट फ्लाइज, ठीक है, फ्रूट फ्लाइज जिसको फल मक्खी कहते हैं, और मुर्गियों पर, ठीक है, इन दोनों पर इन्होंने अध्ययन किया। क्या अध्ययन किया इन्होंने, फ्रूट फ्लाइज को एक डिब्बे में, एक जार में बंद किया और जार में बंद करने के बाद देखा कि जैसे जैसे इनकी संख्या एक लेवल तक बढ़ती जाती है, एक लेवल तक बढ़ती जाती है, फिर डेंसिटी खूब बढ़ी और जैसे जैसे डेंसिटी बढ़ती जाती है इनकी अचानक से संख्या घटने लगती है और घटते घटते एक दिन हो जाती है खत्म। मुर्गियों के मामले में भी यही देखा इन्होंने। इन्होंने एक फार्म बनाया, उन्हें उसमें खूब सारी मुर्गियां रख दी, मुर्गियों ने अंडे दिए, बहुत सारे जब अंडे हो गए तो मुर्गियों ने आपस में कंसर्न किया, देखो भाई अब जगह बची नहीं है तो अब हम लोग अंडे देना थोड़ा कम कर देते हैं, और क्या हुआ, पॉपुलेशन हेंस की कम हो गई। फिलहाल इनको, इनकी ये जानवरों की स्टडी जो है ये पॉपुलेशन पर, ह्यूमन पॉपुलेशन पर लागू कर रहे थे, इसलिए एक इनकी आलोचना हो सकती है इस मामले में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा logistic curve. Logistic curve theory Quetelet और वर्हल्स ने पहले दिया था, बाद में इन्होंने रेमंड पर्ल और लॉवेल रीड ने इसको फेमस किया था अपने इस, इस प्रयोगों द्वारा। वो भी प्रयोग थोड़ा गलत ही था क्योंकि मक्खियों पर प्रयोग करके आप पॉपुले-, ह्यूमन पॉपुलेशन के बारे में नहीं बता सकते। एक यहाँ पर आता है ऑग्यू। ऑग्यू के बारे में थोड़ा बात कर लें। देखो ऑग्यू क्या होता है, ये सिंपल क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कर्व जो होता है उसी को ऑग्यू कहते हैं, ठीक। क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कर्व ये ऐसे लेस देन ऑग्यू और, और ग्रेटर देन ऑग्यू। और जो नॉर्मल कर्व होता है, नॉर्मल कर्व क्या होता है, वो बेल शेप्ड कर्व होता है, ठीक है। बेल शेप्ड कर्व को नॉर्मल कर्व कहते हैं। और एक्सपोनेंशियल, एक्सपोनेंशियल तो जैसे ये जे शेप्ड, जे शेप्ड कर्व को क्या कहते हैं, एक्सपोनेंशियल कर्व कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 15। Among the socio-economic factors responsible for high birth rate in India, we may include, यानी ऐसे सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स जो कि इंडिया में हाई बर्थ रेट के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, वो कौन-कौन से हैं? पहला है लार्ज स्केल पॉवर्टी, बिल्कुल लार्ज स्केल पॉवर्टी होगा क्योंकि इंडिया में बहुत लार्ज लेवल पे, बहुत मास स्केल पे पॉवर्टी है, और जब पॉवर्टी ज़्यादा होगी तो वहाँ एजुकेशन का लेवल भी बहुत कम होगा, जिसके कारण बर्थ रेट बढ़ेगा। High mortality rate of children of poor parent, जो पुअर पेरेंट्स होते हैं उनके जो बच्चे होते हैं उनमें हाई मॉर्टेलिटी रेट होती है, उनके बच्चे पैदा हुए तो कुछ बीमारी से मर गए, किन्हीं और कारणों से मर गए, जिसके कारण बर्थ रेट भी बढ़ता जाता है। Prevalence of under age marriage, यानी भारत में बाल विवाह का प्रचलन बहुत तेजी से रहा है, जिसके कारण भी बर्थ रेट ज़्यादा रहा है। और जो एडवर्स सेक्स रेशियो है ये यहाँ पर नहीं होगा, क्योंकि एडवर्स सेक्स रेशियो जो है वो सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स में हाई बर्थ रेट के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होगा। तो इसका कौन कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? एक, दो और तीन, यानी एक दो तीन चौथे में मिला है, यानी इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा? फोर्थ ऑप्शन से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 16, match list 1 with list 2। List 1 को लिस्ट 2 से मिलाना है। तो देखो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब होता है? वर्ल्ड एनवायरनमेंट 5 जून को होता है, सबको रट्टा पड़ा है, ये 5 जून को होता है। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे कब होता है? वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे 3 मार्च को होता है, ये 3 मार्च को होता है। अगर मान लिया आपको 2 पता है तो सोचो देखें 2 से लगेगा कि नहीं। ए का हो जाएगा, ए का हो जाएगा 2। देखो ए का 2 मिल रहा है, ए का 2 कहाँ मिला है? देखो यही लास्ट वाला ऑप्शन सही होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि अभी तो इसी, इसी में मिल रहा है ए का 2। वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड वाटर डे 22 मार्च को मनाया जाता है। और वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 11 जुलाई को मनाया जाता है। तो इसका आंसर क्या सही हो जाएगा? डी आंसर सही हो जाएगा। अगर आपको पहला पता था तो उसी से हिसाब से सब लग जाएगा। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 5 जून को मिलाया जाता है और किसी भी ऑप्शन में ए में देखो पहला ही है ए, तो आपको सब पता होने की जरूरत भी नहीं है। Question number six seventeen, infrastructure cess is a levy और tax on builders, railways, motor vehicles या पब्लिक ट्रांसपोर्ट। इंफ्रास्ट्रक्चर जो सेस है वो मोटर व्हीकल्स पे लगाया जाता है, ठीक है, ये मोटर व्हीकल्स पे लगाया जाता है। सेस क्या होता है? सेस, सेस आया ना तो उसको समझ लेते हैं थोड़ा बहुत। सेस जो है वो एडिशनल टैक्स होता है, ठीक है, यानी tax on tax, tax on tax, जो एडिशनल टैक्स होता है उसको कहते हैं टैक्स ऑन टैक्स या सेस कहते हैं। और ये पर्टिकुलर किसी स्पेसिफिक कारणों से लगाया जाता है, जैसे हेल्थ टैक्स लगाया यानी हेल्थ सेस लगाया ताकि हेल्थ स्ट्रक्चर में थोड़ा सा हम और एक्सपेंडिचर कर पाएं, ठीक है। एक और इसमें एक टैक्स भी आता है, हेल्थ और सेस और टैक्स, इन दोनों में क्या अंतर है अगर आपको पता हो तो बताओ, वैसे मैं थोड़ा बहुत अंतर बताता हूँ आपको। देखो जो सेस है ना, जो सेस का जितना पैसा आएगा वो एक होता है डिविजिबल पूल ऑफ टैक्सेस, एक तो इस पर कुछ लिख ही नहीं जा रहा, divisible pool of taxes. Divisible pool of taxes एक ऐसा पूल होता है जिसमें जो भी रेवेन्यू टैक्सेस से आती हैं वो गवर्नमेंट को क्या करना पड़ता है, दो भागों में डिवाइड करना पड़ता है। एक तो खुद का सेंट्रल में डिवाइड करती है और दूसरा स्टेट्स के लिए डिवाइड करती है, ठीक है। यानी जो डिविजिबल पूल ऑफ टैक्सेस हैं उसमें जो रेवेन्यू आएगा वो दो भागों में बटेगा, एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए बटेगा और एक स्टेट गवर्नमेंट के लिए बटेगा। लेकिन इस डिविजिबल पूल ऑफ टैक्सेस में दो चीजें नहीं होती। कौन कौन सी नहीं होती? एक तो इसमें सेस नहीं होता है, ठीक, दूसरा इसमें क्या नहीं होता, इसमें सरचार्ज नहीं होता है, ठीक। डिविजिबल पूल ऑफ टैक्सेस में सरचार्ज भी नहीं होता है, यानी जो सेस और सरचार्ज है ये पर्टिकुलर जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। आर्टिकल 270 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। जो सेस है वो यूनियन गवर्नमेंट अपने पास रखेगी, वो, वो डिविजिबल पूल ऑफ टैक्सेस में नहीं आएगा। दोनों क्या होते हैं? Consolidated fund of India, C F I, consolidated fund of India, consolidated fund of India में जाती है। जो ये सेस और टैक्सेस दोनों कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में जाते हैं, लेकिन सेस को खर्च करने के लिए यूनियन गवर्नमेंट को परमिशन लेनी पड़ती है पार्लियामेंट की, ठीक है। पार्लियामेंट की क्या करनी पड़ेगी? परमिशन लेनी पड़ेगी अगर सेस को खर्च करना है। और टैक्स को खर्च करने के लिए बिल्कुल भी नहीं, वो तो मेन एक्सपेंडिचर है, उसे तो वो खर्च करने के लिए स्वतंत्र है। बात समझ में? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Motor vehicle. और सेस और टैक्स में मैंने जो अंतर बताया, कुछ अगर आपको अंतर और भी आते हो तो उसको आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, आपको भी याद रहेगा और अन्य लोगों के लिए बेनिफिशियल भी होगा। Question number 18, the terms of Hindu rate of growth was coined by. जो Hindu Rate Of Growth है ये हिंदुओं के ग्रोथ रेट नहीं है, ये क्या है, इसको, इसको दिया था राजकृष्णा ने। किसने दिया था? राजकृष्णा ने। बहुत ही ओपन क्वेश्चन है, हर बार पूछा भी जाता है, लोग जानते भी हैं। Actually Hindu rate of growth slow annual growth rate कहते हैं। स्लो एनुअल ग्रोथ रेट 1991 से पहले, 1991 से पहले की जो स्लो ग्रोथ रेट थी उसे हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ कहते थे। इसे क्यों कहते थे इसको हम अलग से डिस्कशन कर। 19, when income is zero then autonomous consumption is. जब इनकम जीरो हो जाए तो ऑटोनॉमस कंजप्शन क्या होगा? Equal to income, equal to dissaving, both A and B, none of the above. अरे जब इनकम जो है वो जीरो हो जाएगी, देखो आप वो ग्राफ याद होगा आपको, ये ग्राफ मैंने बनाया था, ये आपका इनकम कर्व है, ये आपका कंजप्शन कर्व है। यहाँ पे क्या होता है आपका इनकम जो है वो, इनकम जो है वो क्या होता है आपका कंजप्शन के बराबर होता है। और यहाँ क्या होता है आपका इनकम जो है वो जीरो होती है। यहाँ पर इस कंडीशन में इनकम जो है आपकी वो जीरो होती है इस कंडीशन में, लेकिन इतना कंजप्शन होता रहता है जिसको कहते हैं ऑटोनॉमस कंजप्शन। क्यों इतना कंजप्शन होता रहता है ना, इतना कंजप्शन होता है उसको, उसको कहते हैं ऑटोनॉमस कंजप्शन। और जब आपकी इनकम जीरो है और कंजप्शन आप कर रहे हैं तो वो कंजप्शन जो है वो डिससेविंग के बराबर होगी, यानी ये जो है पोर्शन डिससेविंग से शो कर रहा है, तो यहाँ जो आपका कंजप्शन होगा ऑटोनॉमस वो इक्वल टू डिससेविंग के बराबर होगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा equal to dissaving. Question number 20, as income increases the average propensity to consume falls because. As income increase consumption increase at a faster rate, as income increase consumption increase at a slower rate, as income increase consumption decreases, none of the above. तो इसका क्या हो जाएगा? देखो बात समझो, यहाँ पे y is equal to क्या होता है, c प्लस s होता है ना।
और APC बराबर क्या होता है, एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम क्या होता है, सी बाई वाई। यानी जिस हिसाब से इनकम बढ़ेगी उस हिसाब से कंजम्पशन नहीं बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि इनकम का एक पार्ट सेविंग के रूप में चला जा रहा है। बात समझ रहे हैं आप? एक पार्ट उसका जैसे Y is equal to C plus S होता है ना, बाद में ये एस इन्वेस्टमेंट बन जाता है, तो इनकम का एक पार्ट सेविंग के रूप में चला जा रहा है। यानी जिस हिसाब से इनकम बढ़ेगी उस हिसाब से आपका कंजम्पशन नहीं बढ़ेगा, इसलिए ऑप्शन बी सही हो जाएगा, as income increases consumption increases at slower rate. ठीक है, question number 21, which of the following can not be greater than one, कौन एक से ज़्यादा नहीं हो सकता? APS यानी average propensity to save, MPS यानी marginal propensity to save, APC यानी एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, या ए एंड बी दोनों, या बी एंड सी दोनों। देखो जो APS होता है, APS क्या होता है, सेविंग अपॉन इनकम, और APS की वैल्यू कभी भी एक से अधिक नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि जो सेविंग है वो कभी भी Y से अधिक नहीं हो सकता। देखो APS की वैल्यू एक से ज़्यादा कब होगी? जब S की वैल्यू ज़्यादा हो, S की वैल्यू ज़्यादा होगी Y से, तभी जो है APS की वैल्यू एक से ज़्यादा हो सकती है। लेकिन यस जो है वो कभी भी Y से ज़्यादा नहीं हो सकता, क्योंकि जितनी इनकम पाएगी आएगी उसी में से आप जो है बचा पाओगे, और कभी भी आपकी ये इनकम इससे ज़्यादा नहीं हो सकती। ठीक है, सेकेंड कंडीशन क्या है, जो APS है, APS ये कभी भी एक के बराबर भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जो S है वो कभी Y के बराबर नहीं हो सकता, यानी जितना आप कमा रहे हो उतना आप बचा रहे हो, ये कभी नहीं हो सकता, क्योंकि अगर ऐसा होगा तो आपका जो ये जो पोर्शन है कंजप्शन वाला ये ज़ीरो हो जाएगा, और ऐसा होता ऐसा होता नहीं है। क्यों नहीं होता? देखो एक ग्राफ अगर मैं प्लॉट करूँ यहाँ पे, तो इस कंडीशन में क्या होती है, आपकी इनकम यहाँ ज़ीरो हो जाती है, इनकम ज़ीरो होती है, लेकिन ऑटोनॉमस कंजप्शन आपका चलता रहता है। ऑटोनॉमस कंजप्शन आपका स्मॉल ए ऑटोनॉमस कंजप्शन आपका चलता रहता है। कैसे? डिस सेविंग के थ्रू चलता है, क्योंकि इसलिए कंजप्शन आपका कभी ज़ीरो नहीं होगा, और एस बराबर वाई कभी हो नहीं सकता, इसीलिए जो ये है APS वो कभी भी एक नहीं हो सकता और कभी भी वो ग्रेटर देन वन नहीं हो सकता। ग्रेटर देन वन क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि कभी भी जो सेविंग है वो इनकम से ज़्यादा नहीं हो सकती। ठीक है, सेकंड कंडीशन में जो MPS की बात करें यानी मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव, तो ये क्या होता है, delta S upon delta Y. ठीक है, यानी MPS बराबर क्या होता है, MPS marginal propensity to save, change in saving upon change in income, और चेंज इन सेविंग जो है वो कभी भी greater than change in income नहीं हो सकती, इसलिए जो ये भी है वो वन नहीं हो सकता, यानी ग्रेटर देन वन नहीं हो सकता, और साथ में ये भी इक्वल टू वन नहीं हो सकता। APC की बात करें अगर हम, तो APC average propensity to consume क्या होता है, C upon Y. Average propensity to consume में देखो एक कंडीशन आती है, जो सी है वो वाई के बराबर हो सकता है। क्यों हो सकता है? देखो यहाँ पे इस ग्राफ में देखो आप, ये जो पॉइंट है ये, इसे कहते हैं ब्रेक इवन पॉइंट। इस पॉइंट पे क्या होता है, जो कंजप्शन होता है वो इनकम के बराबर होता है, यानी जितना आप पाओ पा रहे हो, यानी जितना आप पाओगे उतना आप खाओगे, ठीक है। यानी यहाँ पर सेविंग क्या होती है, जीरो हो जाती है, यानी ब्रेक इवन पॉइंट पे सेविंग क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। और इस कंडीशन में जो ए पी सी की वैल्यू है वो वन के इक्वल हो जाती है। लेकिन ए पी सी की जो वैल्यू है, ए पी सी की वैल्यू कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि कंजम्पशन कभी ज़ीरो नहीं हो सकता। देख रहे हैं आप, ऑटोनॉमस कंजम्पशन, ऑटोनॉमस कंजम्पशन जो है कभी ज़ीरो नहीं हो सकता, ऑटोनॉमस कंजम्पशन कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकता, सी कैन नॉट बी ज़ीरो। इसीलिए जो ए पी सी की वैल्यू है वो कभी ज़ीरो नहीं हो सकती, लेकिन वन हो सकती है, ठीक है। और एक आता है M P C, marginal propensity to consume, delta C upon delta Y, ठीक है। इस कंडीशन में जो एम पी सी की वैल्यू होती है वो ज़ीरो से लेकर एक के बीच में होती है। अगर डेल्टा सी बराबर ज़ीरो हो जाए, ये हो सकता है, क्यों? यानी अगर एडिशनल इनकम जो है उसने अपने कंजप्शन पे नहीं खर्च की बल्कि उसे सेव कर लिया तो डेल्टा सी बराबर ज़ीरो हो जाएगा। और अगर डेल्टा सी बराबर ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो अपॉन वाई, तो क्या हो जाएगा, एम पी सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। तो एमपीसी जो है ज़ीरो हो सकता है लेकिन एपीसी ज़ीरो नहीं हो सकता, ठीक है। तो यहाँ जो क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन ग्रेटर देन वन नहीं हो सकता, तो वो एवरेज प्रोपेंसिटी टू सेव और मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव जो है वो ग्रेटर देन वन नहीं हो सकता, क्योंकि सेविंग कभी भी इनकम से ज़्यादा नहीं हो सकती। चेंज इन सेविंग कभी भी इनकम, चेंज इन सेविंग कभी भी चेंज इन इनकम से ज़्यादा नहीं हो सकती। तो इसका कौन सा आंसर सही हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका ए एंड बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty two. The Coase theorem suggests that private negotiation will lead to the correction of market failure when। देखो रोनाल्ड कॉजे ने एक थ्योरी दी थी, उनकी थ्योरम के नाम से प्रसिद्ध है ये। जो प्राइवेट नेगोशिएशन है, मार्केट फेलियर जो होता है ना, देखो ऐसा माना जाता है कि मार्केट जो है वो परफेक्ट है और मार्केट सब कुछ अपने आप मैनेज कर लेगी, लेकिन बहुत जगहों पर मार्केट फेल हो जाती है चीज़ों को मैनेज करने में। उस समय प्राइवेट नेगोशिएशन क्या होगा, मार्केट फेलियर को करेक्ट करने के लिए प्राइवेट नेगोशिएशन का सहारा लिया जाता है। और उस कंडीशन में ये सही होगा जब options are only a few people are involve, बिल्कुल जब कुछ लोग होंगे, ज़्यादा लोग होंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी नेगोशिएशन में। Property rights are clear clearly recognise, बिल्कुल प्रॉपर्टी राइट क्लियरली पता होना चाहिए सभी को। नेगोशिएशन कॉस्ट आर लो, बिल्कुल नेगोशिएशन कॉस्ट जब कम होंगी तभी प्राइवेट नेगोशिएशन जो नेगोशिएटर है उसमें पार्टिसिपेट करेंगे। People are having asymmetric information, नहीं, यहाँ एसिमेट्रिक के बजाय यहाँ सिमेट्रिक इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, यानी जो पीपल है उनके पास सिमेट्रिक इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, ना कि एसिमेट्रिक इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। तो ये जो चौथा ऑप्शन है ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पहला, दूसरा और तीसरा सही होगा। देखो कौन सा ऑप्शन मिल रहा है आपका, पहला, दूसरा और तीसरा, पहला, दूसरा और तीसरा, यानी ए में मिल रहा है। तो इसका आंसर कौन सा सही होगा, एक सही हो जाएगा।
Next question, question number 23, which among the following measures would result in an increase in the money supply in the economy? यानी कौन सा मेजर है जो मनी सप्लाई को बढ़ाएगा इकोनॉमी में? ऑप्शंस आर, पहला देखो, purchase of government securities from the public by the central bank. अगर सेंट्रल बैंक क्या करे, जीसेक को, जीसेक को पब्लिक से खरीद ले, और ये इसे क्या कहते हैं, ओ एम ओ कहते हैं, ओपन मार्केट ऑपरेशन कहते हैं। ये मॉनेटरी टूल है। मॉनेटरी टूल में जब हम, अ, मनी सप्लाई को बढ़ाना या घटाना होता है, उसमें ओपन मार्केट ऑपरेशन भी एक टूल आता है। जैसे रिजर्व, अ, रेपो रेट आता है, रिजर्व रेप-, रिवर्स रेपो रेट आता है, सी आर आर आता है, एस एल आर आता है, उसी तरह ओ एम ओ भी आता है। तो ये जो लिखा है ना, ये ओ एम ओ का प्रोसेस है। यानी क्या सेंट्रल बैंक क्या करेगी, जो पब्लिक से जी सेक को खरीद लेगी, और जब जी सेक को खरीदेगी पब्लिक से तो पब्लिक को उसके बदले में क्या देगी, पैसे देगी, और जब पब्लिक के हाथ में पैसे आएंगे तो वो खर्च करेगी और इकोनॉमी में क्या होगा, मनी सप्लाई बढ़ जाएगा। यानी पहला मेजर तो होगा, यानी पहला अगर कंडीशन फॉलो करें तो उससे मनी सप्लाई इंक्रीज होगी इकोनॉमी में। दूसरा देखो, deposit of currency in the commercial banks by the public. अगर पब्लिक अपने डिपॉजिट्स को कमर्शियल बैंक्स में जमा कर देती है, जमा करने पर क्या होगा, उनके हाथ में मनी कम हो जाएगी और बैंकों में ज़्यादा पैसा हो जाएंगे, और जब बैंकों में पैसे ज़्यादा हो जाएंगे तो उतने ही परसेंटेज में उनको रिजर्व रखना पड़ता है, जितना पैसा हो, डिपॉजिट जितना होगी उसी मात्रा में उनको, आ, रिजर्व रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट और इन सबको फॉलो करना पड़ता है, एस एल आर को फॉलो करना पड़ता है, ठीक है, सी आर आर को फॉलो करना पड़ता है। तो इसलिए क्या होगा, इकोनॉमी में जो मनी है, मनी सप्लाई है वो गिर जाएगी, ठीक है। दूसरा वाला नहीं, दूसरा वाला तो बिल्कुल नहीं होगा, मनी सप्लाई इंक्रीज नहीं करेगा। तीसरा, borrowing by government from the central bank. अगर गवर्नमेंट क्या करती है, सेंट्रल बैंक से बोरो करती है, ठीक है, तो बोरो करेगी तो उसको एक्सपेंडिचर करेगी कहाँ पे, उसको एक्सपेंड करेगी इकोनॉमी में, और इकोनॉमी में जब विभिन्न योजनाओं में खर्च करेगी तो लोगों के हाथ में पैसा जाएगा, हो सकता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर करे। उस कंडीशन में क्या होगा, इकोनॉमी में मनी सप्लाई बढ़ जाएगी, यानी जो तीसरा ऑप्शन है वो भी सही होगा। चौथा देखते हैं, sales of government securities to the public by the central government. यानी अगर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है जी सेक को पब्लिक में बेच देती है, बेचने पर क्या होगा, देखो जब जी सेक को सेंट्रल गवर्नमेंट क्या होगी, पब्लिक में बेचेगी, बेचेगी कैसे, आरबीआई से कहेगी बेच दो, और जब आरबीआई बेचेगी तो पब्लिक जब इसको खरीदेगी तो पैसा पब्लिक से गवर्नमेंट के पास जाएगा, पब्लिक से क्या होगा, पैसा गवर्नमेंट के पास जाएगा, यानी यहाँ पर होगी मनी की शॉर्टेज, और जब मनी की शॉर्टेज होगी तो इकोनॉमी में मनी सप्लाई गिर जाएगी, यानी चौथा ऑप्शन भी गलत है। यानी पहला ऑप्शन सही है और यहाँ पे तीसरा ऑप्शन सही है जो मनी सप्लाई को इकोनॉमी में बढ़ा देगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, पहला और तीसरा, यानी तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका। सो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन सही है। Question number 24, the minimum value of the multiplier is. देखो Multiplier क्या होता है, M is equal to one upon one minus M P C, यानी मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम। तो चेक करते हैं कि एक ऑप्शन को, zero when M P C is one, जब Multiplier की वैल्यू मिनिमम जो है जीरो होगी जब एमपीसी की वैल्यू वन होगी। तो देखो मिनिमम अगर एमपीसी की वैल्यू वन है, क्योंकि एमपीसी की वैल्यू कितनी होती है, रेंज होता है इसका मिनिमम वैल्यू जीरो होता है और मैक्सिमम वैल्यू एमपीसी की वन होती है। तो अगर एमपीसी की मैक्सिमम वैल्यू वन है उस समय क्या Multiplier की मिनिमम वैल्यू जीरो होगी? तो देखते हैं यहाँ पर वन अपॉन जीरो यानी इन्फिनिटिव होगी, बिल्कुल नहीं। यानी जब एमपीसी की वैल्यू वन होगी, यानी जब एमपीसी अपने मैक्सिमम पॉइंट पर होगा उस समय जो Multiplier होगा वो भी अपने मैक्सिमम यानी इन्फिनिटिव होगी, यानी Multiplier उस समय इन्फिनिटिव होगी यानी मैक्सिमम पॉइंट पे होगा। तो पहला ऑप्शन तो गलत हो जाता है। दूसरा ऑप्शन देखते हैं, M one when M P C is zero, यानी multiplier is equal to one upon one minus zero. MPC की वैल्यू जब जीरो यानी एमपीसी की वैल्यू जब मिनिमम होगी यानी जीरो पर होगी तो क्या होगा, जो Multiplier होगा वो कितना होगा, वन होगा। तो ये ऑप्शन आपका मिनिमम के लिए सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मिनिमम वैल्यू ऑफ Multiplier पूछ रही है, और या ये जो ऑप्शन हो वो मैक्सिमम के लिए सही होगा। अगर पूछता है यहाँ पर कि मैक्सिमम वैल्यू ऑफ Multiplier क्या होगा, तो ये तब होगा जब एमपीसी वन होगा, उस समय जो Multiplier होगा वो इन्फिनिटिव हो जाएगा, जैसा कि पहले ऑप्शन में था, चूंकि यहाँ जीरो था इसलिए गलत हो गया। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, यानी बी ऑप्शन सही हो जाएगा इसका। Next question, question number twenty five, the traders reduce the risk of loss in currency fluctuation through which of the following. यानी इसका तो इससे पहले हम डिस्कशन कर चुके हैं। Options are speculation, arbitrage, hedging या नन ऑफ द अबव। इसका आंसर आपको पता होगा। जो ट्रेडर्स होते हैं वो अपने रिस्क को कम करने के लिए स्ट्रेटजी फॉलो करते हैं, ठीक है, उसे कहते हैं हम हेजिंग। क्या कहते हैं उसको, हेजिंग। इससे पहले वाले वीडियो में हम हमने इस पर डिटेल डिस्कशन किया, आप उसे जाकर देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty five, twenty six. Among the reasons responsible for the high inflation rate in India in 2015, which of the following is are true? Rise in the price of petroleum products, नहीं, इतने हिसाब से 2015 में इतने पेट्रोलियम के प्रोडक्ट नहीं बढ़े थे जिससे वो इन्फ्लेशन को बढ़ा पाए। राइज इन फूड प्राइजेस, बिल्कुल फूड की प्राइजेस जो है वो 2015 में के आसपास काफ़ी ज़्यादा थी जिसके कारण इन्फ्लेशन बढ़ गया था। Rise in the domestic consumption demand, बिल्कुल ये भी सही है, डोमेस्टिक कंजप्शन की डिमांड बढ़ गई थी जिसके कारण हाई इन्फ्लेशन बढ़ा था। Rise in Indian export during during the year 2015-16, देखो 2015-16 के दौरान एक्सपोर्ट तो बढ़ा लेकिन वो उस लेवल पे नहीं बढ़ा कि वो इन्फ्लेशन बढ़ा पाए, ठीक है, उतनी ज़्यादा डिमांड नहीं कर पाया, क्रिएट कर पाया कि सप्लाई कम हो जाए एक्सपोर्ट के लिए, तो उसका इन्फ्लेशन के लिए आप इफेक्ट नहीं मान सकते। यानी यहाँ पे कौन सा एक, यहाँ पे दो ऑप्शन, दूसरा और तीसरा सही हो जाएगा, यानी दो और तीन देखो कहीं है इसमें, हाँ तो दो और तीन चौथे ऑप्शन में है, यानी इसका जो है चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, question number twenty seven, when planned saving is less than planned investment then. देखो प्लान्ड सेविंग और प्लान्ड इन्वेस्टमेंट, प्लान्ड सेविंग को कहते हैं एक्स एंट, E X A N T E, ex ante saving और प्लान इन्वेस्टमेंट को कहते हैं एक्स आंट इन्वेस्टमेंट, ठीक है। और ये इक्विलिब्रियम में हमेशा बराबर होते हैं, यानी जितना हमने सेविंग करने का प्लान किया है और जितना हमने इन्वेस्टमेंट करने का प्लान किया है वो जो है इक्विलिब्रियम कंडीशन में बराबर होते हैं। जब ये इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब होता है, यानी जो प्लान सेविंग जो है वो लेस देन है प्लान इन्वेस्टमेंट से, यानी प्लान इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है प्लान सेविंग कम है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, increase in in unplanned inventories, a decrease in the unplanned inventories, no change in the inventories, decrease in production and employment and income. देखो जब सेविंग होगी नहीं और इन्वेस्टमेंट ज़्यादा हो गया तो सेकंड जब साइकिल चलेगी तो उस समय इन्वेस्टमेंट उस लेवल पे नहीं हो पाएगा, क्योंकि पहले सेविंग उस लेवल की नहीं हुई, इसलिए जो प्रोडक्शन है वो कम हो जाएगा, एम्प्लॉयमेंट गिर जाएगी और इनकम में कमी आ जाएगी। एक और कंडीशन होती है यहाँ पे एक्चुअल, जिसको जैसे ये होता है एक्स आंट सेविंग और एक्स आंट इन्वेस्टमेंट, उसी तरह एक होता है actual saving and actual investment, जिसको कहते हैं हम आ, इसको कहते हैं पोस्ट, एक्स पोस्ट सेविंग और ex post investment. Ex post saving is equal to ex post investment होता है और ये हमेशा इक्वल रहता है। तो इसका आंसर कौन सा सही हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा D. Question number 28, if the value of MPS यानी marginal propensity to save is 0.3 and the value of marginal propensity to import is 0.2, then an increase in the export by, यानी एक्सपोर्ट में चेंज कितना है 1000 करोड़ रुपीस का, the raised national income through foreign multiplier, यानी फॉरेन Multiplier के थ्रू नेशनल इनकम में कितनी बढ़ोतरी होगी। तो इसका एक फॉर्मूला होता है फॉरेन फॉरेन Multiplier का, फॉरेन Multiplier is equal to होता है वन अपॉन MPS यानी marginal propensity to save plus marginal propensity to import MPM, और इसको क्या करते हैं मल्टीप्लाई करते हैं जो एक्सपोर्ट होता है। यानी अगर मैं इस फॉर्मूले को अप्लाई करूं तो यहाँ Multiplier क्या हो जाएगा, फॉरेन Multiplier वन अपॉन zero point three और ज़ीरो पॉइंट टू को जब आपस में जोड़ेंगे तो ज़ीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा, इंटू वन थाउजेंड करोड़ रुपीज़ को हम यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे, ये पॉइंट कटेगा, ऊपर ज़ीरो बढ़ेगा और ये फाइव टू जा टेन, यानी दो हज़ार रुपये का जो है, दो हज़ार करोड़ रुपये का, ठीक, 2000 करोड़ रुपए का जो है वो नेशनल इनकम में बढ़ोतरी होगी जब MPS इतना और एम एमपीएम इतना होगा और जो इंक्रीज होगा यानी चेंजेस इन एक्सपोर्ट होगा वो 1000 करोड़ होगा। उस समय हम इस फॉर्मूले को यूज़ करेंगे और वहाँ पे 2000 करोड़ रुपीज़ का आंसर आ जाएगा, ठीक है, यानी इसका आंसर 2000 करोड़ रुपए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29, ये ये फॉर्मूला मैंने लिख दिया पहले, इसको आप इसको आप देख लीजिएगा और याद कर लीजिएगा, वैसे आपको याद होना चाहिए और याद नहीं है तो आप याद कर लीजिए इसको। Question number 29, the production and consumption loss due to the imposition of tariff is jointly called, यानी प्रोडक्शन एंड कंजप्शन का लॉस होता है टैरिफ इम्पोजिशन के कारण, तो इसे क्या कहते हैं। इसका आंसर क्लियर होना चाहिए आपको, क्योंकि इससे पहले हम इन सब चीज़ों पर डिस्कशन कर चुके हैं। टेन क्वेश्चन सीरीज जो हम चलाते हैं उसमें भी इन सब क्वेश्चंस पर मैंने डिस्कशन किया है। Options are dead weight loss, revenue loss, balance of payment deficit या टर्म्स ऑफ ट्रेड लॉस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा dead weight loss. Next question and last question of this video, Originally the maximum and minimum limit of the statutory liquidity ratio prescribed it in India was. देखो जो एसएलआर है, दो एसएलआर होते हैं, एक एसएलआर है स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो और एक जो हम 2030 तक महसूस करेंगे सी लेवल राइज का, क्लाइमेट चेंज में सी लेवल राइज का हम जब बात करेंगे तब बात करेंगे। अभी हम स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो देखते हैं। जो एसएलआर है वो एक्चुअली एक मॉनेटरी टूल है, ठीक है, आरबीआई का इकोनॉमी में मनी सप्लाई को कंट्रोल करने का मॉनेटरी टूल है, जैसे सीआरआर होता है, ठीक है, जैसे आरआर होता है, जैसे ट्रिपल आर होता है, ओएमओ होता है, ठीक है, लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशंस होते हैं, ठीक है। मैंने इन सब पर डिस्कशन कर रखा है, मैं इसमें कमेंट थ्रेड में जो है उस पिन कर दूंगा, इसका लिंक आप उसे देख लीजिएगा। तो स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो क्या होता है, जब कमर्शियल बैंक्स क्या करती हैं, मनी लेंड करती हैं, जो लोन उठाने वाले होते हैं जब उनको लोन देती हैं, तो इन कमर्शियल बैंक्स को क्रेडिट क्रिएशन से पहले, लोन देना यानी क्रेडिट क्रिएशन, क्रेडिट क्रिएशन से पहले इनको अपने पास लिक्विड के रूप में यानी अपने पास रिजर्व्स के रूप में कुछ, कुछ परसेंटेज ऑफ मनी रखना होता है। किन किन फॉर्म में, कैश के फॉर्म में हो सकती हैं, वो गोल्ड के फॉर्म में हो सकती हैं, या वो जीसेक के फॉर्म में हो सकती हैं, ठीक है, उसे कहते हैं हम एसएलआर, ठीक। और जो इंडिया में इसका मैक्सिमम परसेंटेज है वो है 40% और जो मिनिमम परसेंटेज है वो है 25%, यानी मैक्सिमम 40% तक रख सकते हैं और मिनिमम 25% तक रख सकते हैं। ये जैसे आरबीआई बताएगा, जैसे आरबीआई प्रिस्क्राइब करेगा इन लोगों को, ठीक है, क्योंकि आरबीआई इन लोगों को मॉनिटर करता है, जो कमर्शियल बैंक होती हैं उनको मॉनिटर करता है, ठीक। तो इसका आंसर सही हो जाएगा 40% maximum limit and 25% minimum limit. आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि इस समय, जिस समय आप वीडियो देख रहे हैं उस समय एसएलआर की वैल्यू कितनी है। आरबीआई की मेन वेबसाइट पे जाइए आप, वहां पर आपको आ, जितने भी मॉनेटरी टर्म्स हैं उन सभी की वैल्यू पता चल जाएगी जो ओरिजिनल इस समय होगी। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए। हमारे चैनल Anurag Educational Academy को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको इसका नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। Thanks for watching, be careful, bye bye.